कल जो हमने under-19 world cup के दो मैचेस कवर किए थे, first match Sri Lanka and Pakistan under 19 के बीच में, जहां पे हमने डिफरेंशियल वाइस कैप्टन के साथ गए थे कासिम अकरम। क्यों मैंने Video में आपको बताया था कि सामने लेफ्ट हैंडेड बैटर ज़्यादा है, ये काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। इन्होंने बैटिंग से तो शतक किया ही, प्लस बॉलिंग से चार विकेट लेके गए थे दोस्त, और टॉप ऑर्डर के जो लेफ्ट हैंडेड बैटर्स थे उन्हीं को ही आउट किए थे, इसीलिए हमने काफ़ी अच्छा खासा अमाउंट विन कर लिया था। और सिर्फ इतना ही नहीं, हमारे पास एम पाथिराना भी थे, जो कि मैंने हमेशा बोला है बॉलिंग फर्स्ट में इंपॉर्टेंट होंगे। सिर्फ 18% का सिलेक्शन था, 69 पॉइंट्स देके गए थे, और कासिम अकरम का 44% का सिलेक्शन था। नेक्स्ट मैच बांग्लादेश एंड जो साउथ अफ्रीका अंडर 19 के बीच में हुआ, वहाँ पे भी हमने डिफरेंशियल वाइस कैप्टन के साथ गए थे। सिर्फ इतना ही नहीं, हमारे पास एल एल्डर एंड के माफा का दो ट्रम्प पिक्स थे जो काफ़ी अच्छा पॉइंट्स देके गए थे। सिलेक्शन इनका भी काफ़ी कम था। दोस्तों इस Video में भी हम कोशिश करेंगे बेहतरीन से बेहतरीन एनालिसिस आपको प्रोवाइड करने का, पिच कैसे बिहेव कर सकता है, रिसेंट कुछ मैचेस इस पिच पे खेला गया है जो वहाँ पे कैसा क्या हुआ है, प्लस ग्रैंड लीग के ट्रम्प प्लेयर्स कौन से कौन से होने वाले हैं इस मैच में, इनके बारे में भी बात करेंगे। बेंच से भी कुछ प्लेयर खेल सकते हैं, उनके बारे में भी हम डिस्कस करने वाले हैं, तो Video में आखिर तक आप ज़रूर से बने रहिएगा। दोस्तों ये मैच खेला जाएगा शाम को साढ़े छः बजे और इस मैच का फाइनल अपडेट आएगा हमारे Telegram एंड इंस्टाग्राम चैनल पे, जिसका लिंक इस Video के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे YouTube Channel पे विजिट कर रहे हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा, काइंडली हमारे YouTube Channel को SUBSCRIBE करके इस फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। उसके बगल वाले बेल बटन को प्रेस करके ऑल पे करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों यहाँ पे एक एरो वाला बटन आपको दिखेगा, वहाँ पे जाएंगे, डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको हमारे Telegram एंड इंस्टाग्राम चैनल का डायरेक्ट लिंक देखने को मिल जाएगा। कोशिश कीजिएगा इन ओरिजिनल लिंक्स पे क्लिक करके ही आप हमारे एकमात्र Telegram एंड इंस्टाग्राम चैनल पे जुड़ जाएं, क्योंकि उस मैच का फाइनल अपडेट यहीं पे आएगा। प्लस पीएसएल एंड बीपीएल जो चल रहे हैं, प्लस प्रो कबड्डी लीग के मैचेस भी हम Telegram एंड इंस्टाग्राम पे ही कवर करते हैं, तो मेक श्योर कीजिएगा आप इन लिंक से हमारे Telegram एंड इंस्टाग्राम चैनल पे ज़रूर से जुड़ जाएं। मैच कहाँ पे खेला जाएगा? कुलिज क्रिकेट ग्राउंड एंटीगुआ में। रिसेंट कुछ मैचेस इस वेन्यू पे खेले गए हैं, अगर आप देख लेंगे इंडिया अंडर 19 290 फॉर 5, ऑस्ट्रेलिया उसको चेज नहीं कर पाए थे। पेसर्स 4 विकेट निकाले थे पूरे मैच में, स्पिनर्स 9 विकेट निकाले थे दोस्त। अगर क्वालिटी स्पिनर होना तो सेकेंड इनिंग में थोड़ा बहुत गेम में आते हैं, बाकी पेसर्स का ही डोमिनेशन इस पिच पे आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट मैच में बांग्लादेश 293 फॉर 8 जो कि साउथ अफ्रीका चेज कर दिए थे, पेसर्स 9 विकेट, स्पिनर्स 6 विकेट। उसके नेक्स्ट वाले मैच में देखेंगे बांग्लादेश अर्ली स्विंग इंडिया के बॉलर्स का नहीं खेल पाए थे, जल्दी जल्दी ऑल आउट हो गए थे और इंडिया 5 विकेट लॉस करके मैच को जीत गए थे। पेसर्स टोटल 9 विकेट तो स्पिनर्स 4 विकेट निकाले थे। बांग्लादेश अगेन 175 फॉर 10 जो कि पाकिस्तान चेस कर दिए थे, पेसर्स 8 विकेट तो स्पिनर्स को सिर्फ 3 विकेट मिला था। यहाँ पे नए बॉल्स के साथ काफ़ी अच्छा स्विंग होता है, स्पेशली फर्स्ट इनिंग में। तो जो भी टीम फर्स्ट इनिंग में बैटिंग कर रहे हैं उनके ओपनर्स को आप थोड़ा सा छोड़ के ना रिस्क ले सकते हैं। ये लॉजिकल रिस्क होगा, चलने को तो कोई भी 100-200 मार सकता है, बट लॉजिकली जो मैंने नोटिस किया है इस वेन्यू पे मैच देखते हुए, वहाँ पे शुरुआत के 5 7 8 ओवर ना काफ़ी अच्छा स्विंग होता है, ठीक है। दोस्तों अफगानिस्तान अंडर 19 एंड श्रीलंका अंडर 19 के बीच में जो क्वार्टर फाइनल वाला मैच हुआ था इसी वेन्यू पे, वो तो आपको याद ही होगा, 134 पे ऑल आउट हो गए थे अफगानिस्तान एंड श्रीलंका को 130 पे ही रोक दिए थे। लास्ट ओवर तक मैच गया था। पेसर्स टोटल 9 विकेट निकाले थे, स्पिनर्स 7 विकेट निकाले थे, रन आउट 4 हुआ था। इस टूर्नामेंट के शुरू होने से पहले West Indies A and England A के बीच पे कुछ मैचेस 50 ओवर के इस वेन्यू पे खेला गया था। फर्स्ट मैच काफ़ी ज़्यादा लो स्कोरिंग रहा था, चेज भी हुआ था, 171 फॉर 3। पेसर्स 5 विकेट निकाले थे, स्पिनर्स 8 विकेट निकाले थे। नेक्स्ट मैच देखेंगे, काफ़ी अच्छा ठीक ठाक स्कोरिंग अफेयर रहा, 256 फॉर 9, जो कि चेज नहीं हुआ। पेसर्स 11 विकेट तो स्पिनर 8 विकेट निकाले थे। नेक्स्ट मैच देखेंगे वेस्ट इंडीज ए 272 फॉर 10 और इंग्लैंड उसको चेज नहीं कर पाए थे। पेसर्स 13 विकेट निकाले थे, स्पिनर्स 5 विकेट निकाले थे। तो टोटल लास्ट जो 8 मैचेस खेले गए हैं under 19 world cup and उसके पहले का मिला के, तो 4 मैचेस बैटिंग फर्स्ट करने वाला टीम तो 4 मैचेस बैटिंग सेकंड करने वाले टीम जीते हैं। पेसर्स 41 विकेट फर्स्ट इनिंग में, सेकंड इनिंग में 27 विकेट्स। वही स्पिनर्स फर्स्ट इनिंग में 24 तो सेकंड इनिंग में 29 विकेट्स निकाले हैं, ठीक है। बात करेंगे हेड टू हेड स्टैट्स के बारे में। ज़्यादा कुछ बात करने लायक है नहीं क्योंकि ये दोनों टीम अंडर 19 लेवल पे ज़्यादा हेड टू हेड मैचेस खेले नहीं हैं, सिर्फ 3 ही मैचेस खेले हैं अब तक। 2 बार ऑस्ट्रेलिया अंडर 19 जीते हैं, अफगानिस्तान अंडर 19 भी एक मैच जीते हैं, बट वो 2014 में था, ठीक है। बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया अंडर 19 के बारे में, जो कि इस साल under-19 वर्ल्ड कप में 5 मैचेस खेले हैं, 3 जीते हैं, 2 हारे हैं और 2 जो हारे हैं ना क्वालिटी स्पिन अटैक के सामने हारे हैं। एक हारे हैं श्रीलंका अंडर 19 के सामने, एक हारे हैं इंडिया अंडर 19 के सामने। तो क्या इस मैच में अफगानिस्तान अंडर 19 इनको हरा सकते हैं? कॉमेंट करके आप क्या सोचते हैं इस बारे में ज़रूर से बताइएगा। बात करेंगे फर्स्ट मैच इनका वेस्ट इंडीज़ अंडर 19 के सामने 169 पे ही रोक दिए थे, खुद आसानी से चेस किए थे। चेस करते हुए विली 86 not out किए थे, Higgins 9, Miller 0, Colony team के कैप्टन 23, राधाकृष्णन 31 रन, 7 ओवर बॉलिंग करते हुए 2 विकेट, केलावे 10 not out, यहाँ पे काहिल 3 ओवर डाले थे, सेल्समैन का 5 ओवर डाले थे 1 विकेट, विटनी 3 विकेट निकाले थे 8.1 ओवर्स में, Bajwa wicketless. Next match Australia batting first किया, श्रीलंका उसको आसानी से चेस कर दिए थे क्योंकि ये 175 तक ही बना पाए थे। केलावे 54 किए थे, विली कुछ खास नहीं कर पाए थे, Higgins 15, colony 3 run, 5 over bowling, Radhakrishnan 21 run 1 wicket, बाकी सेल्समैन 22 रन और 1 विकेट। सेल्समैन का यही थोड़ा सा एडवांटेज है, देखो यहाँ पे सेल्समैन एंड विटनी ना इक्वल पॉइंट्स देने का क्षमता रखते हैं, बट सेल्समैन का क्या है, थोड़ा बहुत बैटिंग ज़्यादा अच्छा करते हैं विटनी से।
जे गार्नर इस मैच में खेले थे जो कि दो विकेट निकाले थे। अगर इस मैच में बेंच से ये खेलते हैं ना, क्योंकि लास्ट दो मैचेस ये नहीं खेले हैं, अगर इस मैच में खेलते हैं ज़रूर से आपको ध्यान रखना है, ठीक है। हरकिरत बाजवा जो कि लास्ट मैच तो नहीं बट प्रैक्टिस मैच जब ये खेले थे इंडिया के सामने, जब कोई भी बॉलर विकेट नहीं निकाल पा रहे थे तो तब ये एक विकेट निकाल के गए थे। ज़रूर से ध्यान रखिएगा इन दोनों बॉलर्स का अगर खेलते हैं बेंच से इस मैच में, ठीक है, क्योंकि लास्ट मैच है, ये थर्ड प्लेस का मैच है। इसके बाद सीधा फाइनल खेला जाएगा इंग्लैंड एंड इंडिया के बीच में, फिर under-19 world cup खत्म हो जाएगा। तो बेंच से आपको कुछ प्लेयर्स आते हुए इस मैच में दिख सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट मैच देखेंगे, स्कॉटलैंड के सामने था, काफ़ी आसान ओपोनेंट था, 236 फॉर 8, खुद आसानी से 240 करके मैच को जीत गए थे। केलावे 47, विली आराम से 101 not out किए थे, काहिल 72 रन प्लस दो विकेट, ये भी लास्ट मैच में नहीं खेले थे, वापस आ सकते, बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन देते हैं, ठीक है। आई हिगिंस पाँच not out और एक wicket, one of the important batters, but first दो तीन मैचेस के बाद इनको नहीं खिलाया गया है। कोलोनी इलेवन प्लस दस ओवर बॉलिंग, इस मैच में आप सीवीसी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा ग्रैंड लीग के एक दो टीम्स में, स्पेशली अगर ऑस्ट्रेलिया बैटिंग फर्स्ट करते हैं तो, क्योंकि काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। सी कोनोली लास्ट दो मैचेस से कुछ खास कंट्रीब्यूशन नहीं आया है, बट ये बॉलिंग भी डाल रहे हैं दस ओवर प्लस नंबर तीन पे बैटिंग भी करते हैं जनरली, ठीक है। राधा कृष्णन इनको लास्ट मैच में कुछ खास यूज़ नहीं किया गया, मैं नीचे आपको बताऊंगा। बाकी सेल्समैन इस मैच में दो विकेट, गार्डनर का फिर से एक विकेट आप देख सकते हैं। विटनी इस मैच में नहीं खेले थे, सॉरी। बाजवा दस ओवर डाले थे wicketless, Nisbet wicketless. Next match था इनका क्वार्टर फाइनल जो कि पाकिस्तान अंडर 19 टीम के सामने था। 276 फॉर 6, काफ़ी अच्छा ओपनिंग स्टैंड एंड नंबर थ्री पे भी मिलर आके काफ़ी अच्छा खेले थे। टीम के कैप्टन कोलोनी नंबर चार पे आके 33 रन का कंट्रीब्यूशन प्लस पाँच ओवर बॉलिंग। तो टॉप ऑर्डर काफ़ी अच्छा चला था जो कि इंडिया के सामने बिल्कुल नहीं चला, इसीलिए ये सेमीफाइनल नहीं जीत पाए थे, ठीक है। बाकी Cahill eighteen run one wicket, again crucial contribution, अगर खेलते हैं तो ध्यान रखना है इस मैच में। सेल्समैन ट्वेंटी फाइव रन और तीन विकेट, सिनफील्ड दो विकेट, विटनी भी दो विकेट निकाले थे, निस्बत का एक विकेट रहा था। अब देख लेते हैं जो लास्ट मैच वो खेल के आ रहे हैं सेमीफाइनल इंडिया के सामने। इंडिया 290 फॉर 5 किए थे। यहाँ पे जो मैच हुआ था ना इसी वेन्यू पे हुआ था। इंडिया शुरुआत में फंस गए थे, जो अच्छा खासा स्विंग बॉलिंग था वो आपको देखने को मिला था ऑस्ट्रेलिया बॉलर्स के द्वारा, ऑस्ट्रेलिया पेसर्स के द्वारा, ठीक है। तो इसीलिए इस मैच में भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ अगर वही पिच यूज़ हुआ तो आपको initial seam and swing movement दिख सकता है। हालांकि इंडिया ने काफ़ी अच्छा शुरुआत किया था, ठीक ठाक शुरुआत किया था, बट जब कोलैप्स हुआ था गुच्छे में हुआ था, ठीक है। फिर मिडिल ऑर्डर के बैटर्स आके काफ़ी अच्छा संभाले थे, जैसा कि आपको याद है यश धुल एंड एस रशीद, ठीक है। बाकी यहाँ पे किलावे थर्टी रन्स किए थे चेजिंग करते हुए, विली कुछ खास नहीं किए थे, बट इस साल इस टूर्नामेंट में काफ़ी अच्छा किए हैं, ज़रूर से आपको ध्यान रखना है। सामने अफगानिस्तान के बॉलर हैं, अगर शुरुआत में स्पिनर्स नहीं आया तो मुझे नहीं लगता अफगानिस्तान के पेसर्स इनको उतना दिक्कत दे सकते हैं, ठीक है। हिगिंस थर्टी एट किए थे, कोनोली तीन रन प्लस दस ओवर डाले थे, ठीक है। एल शॉ फिफ्टी वन किए थे, ग्रैंड लीग के पिक बन जाएंगे। राधाकृष्णन को बॉलिंग से यूज़ नहीं करवाया गया, नहीं तो काफ़ी अच्छा ऑलराउंडर पिक बन सकते हैं, ग्रैंड लीग में ध्यान रखिएगा, one of the important allrounders है, ठीक है। बाकी सेल्समैन दो विकेट निकाले थे, दस ओवर डाले थे। सिनफील्ड दस ओवर डाले थे, विकेटलेस प्लस ट्वेंटी रन भी किए थे। विटनी नौ ओवर डाले थे, इनका ध्यान रखना है, डेथ ओवर में आते हैं विटनी और यहाँ पे सेल्समैन, ठीक है। निस्बैट यहाँ पे दो विकेट निकाले थे। दोस्तों probable playing eleven with batting order अगर आप देखेंगे तो Kellaway right hand batter right arm medium opening करेंगे टी विली के साथ, जो कि राइट हैंड बैटर है, बॉलिंग नहीं डालते हैं। C Miller right hand batter right arm off break, बहुत ही ज़्यादा ओकेशनल बॉलिंग डालते हैं, ये टॉप थ्री इनका होगा। कॉलोनी टीम के captain right hand batter right arm off break आएंगे नंबर चार पे, colony right hand batter number पाँच पे। इनके तरफ से ना बहुत सारे राइट हैंड बैटर है, तो सामने वाले जो टीम है कौन, अफगानिस्तान अंडर नाइनटीन, उनके पास अगर कोई लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स हुआ या फिर लेग ब्रेक बॉलर हुआ, काफ़ी अच्छे गेम में आ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ एक काहिल इस मैच में खेल सकते हैं, right hand batter right arm off break अगर खेलेंगे तो स्पेशल ध्यान रखना है। Salesman leg break bowler, Sinfield right arm off break, Whitney right arm medium, Nisbet right arm medium. Power play में विटनी, निस्बेट, सेल्समैन डालेंगे। डेथ ओवर्स में विटनी, सेल्समैन, काहिल अगर खेलते हैं तो डालेंगे, कोनोली डालते हैं कभी कभी, ठीक है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं अफगानिस्तान अंडर नाइनटीन टीम के बारे में। देखिए, इन्होंने भी कुछ बुरा परफॉर्मेंस नहीं किया है इस साल। ऑस्ट्रेलिया जैसे पांच मैचेस खेले थे, तीन जीते थे, दो हारे थे, इनका भी वही हाल है, पाँच में से तीन जीत और दो हार। फर्स्ट मैच था इनका पीएनजी के सामने, काफ़ी आसान ओपोनेंट था। मोहम्मद इशाक ट्वेंटी वन किए थे, राइट हैंड बैटर बिलाल साइदी के साथ ओपनिंग किए थे। ए नूर आए थे नंबर तीन पे, कुछ खास नहीं कर पाए थे, बट सुलेमान साफ़ी टीम के कैप्टन लेफ्ट हैंड बैटर सिक्सटी किए थे। अहमद जाई फोर्टी फाइव किए थे, खाइबर वली थर्टी किए थे। एन खान ये ओपनिंग करते हैं, बट इस मैच में इनको मिडिल ऑर्डर में भेजा गया था। तीन ओवर बॉलिंग करते हुए दो विकेट निकाल के गए थे, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, ठीक है। नूर अहमद आपको पता ही है, बहुत सारे टी ट्वेंटी लीग्स में खेलते हैं, चाइनामैन बॉलर हैं, दो विकेट निकाले थे। Bilal Sami right arm medium, एक विकेट पाँच ओवर बॉलिंग करते हुए दो मेडन के साथ। नवीद जादरान दो विकेट दो मेडन के साथ पाँच ओवर ये भी डाले थे। आई नवीद जो कि लेग स्पिनर है, तीन विकेट निकाल के गए थे इस मैच में चार ओवर बॉलिंग करते हुए। नेक्स्ट मैच के बारे में बात करेंगे, पाकिस्तान के सामने था, काफ़ी क्लोज कॉन्टेस्ट था, सिर्फ 24 रन से बीट हो गए थे, ठीक है। एन खान से ओपनिंग करवाया गया था, बिलाल साइदी 42 किए थे, N Khan 12 run plus left arm orthodox 10 over डाले थे विकेटलेस। अल्लाह नूर 28 किए थे, सुलेमान साफी टीम के कैप्टन 16 किए थे। अहमद जाई अगेन बैटिंग से 39, काफ़ी क्रूशियल कंट्रीब्यूशन दिए हैं मिडिल ऑर्डर में। एम इशाक जो कि लास्ट मैच में ओपनिंग किए थे, इस मैच में इनको नंबर छः पे भेजा गया था, ठीक है। खाइबर वली जीरो किए थे, आई नवीद लेग स्पिनर ग्यारह रन और तीन विकेट निकाले थे दोस्त। नूर अहमद अगेन बैटिंग से थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन, बॉलिंग से दो विकेट निकाले। बिलाल सामी एक विकेट दस ओवर बॉलिंग करके, नाविद जादरान दस ओवर डाले थे, राइट मीडियम दो विकेट निकाले थे। नेक्स्ट मैच अगेन एक वीक ओपोनेंट के सामने, जहां पे इन्होंने कंफर्टेबल विक्ट्री हासिल किया था। इन खरोटे ओपनिंग पचास run plus left arm orthodox bowling करके चार विकेट निकाले थे। ग्रैंड लीग के बेहतरीन सीवीसी ऑप्शन बन गए थे उस मैच में। इस मैच में भी आप ट्राई कर सकते हैं अगर थोड़ा बहुत आप रिस्क लेना चाहते हैं तो। बिलाल साइदी दो रन किए थे, अल्लाह नूर twenty, Suleman Safi while batting first 111 किए थे। अहमद जाई अगेन 21 बैटिंग से ठीक ठाक कंट्रीब्यूशन दिए हैं मिडिल ऑर्डर में। मोहम्मद इशाक जो कि जनरली ओपनिंग करते हैं 39 किए थे, ठीक है। यहाँ पे अब्दुल हदी का बैटिंग नहीं आया था। नूर अहमद अगेन एक विकेट निकाले थे, बिलाल समी विकेटलेस।
शाहिदुल्लाह हसानी को मौका मिला था, जो कि और एक left arm orthodox spin bowler है, दो विकेट निकाले थे। इस मैच में भी बेंच से इनको मौका मिल सकता है, ध्यान दीजिएगा। ऑलरेडी एक मैच खेल चुके हैं, दो विकेट भी निकाल चुके हैं। आई नवीद लेग स्पिनर है, दो विकेट निकाले हैं। लीग स्टेज के बाद फिर आया क्वार्टर फाइनल, जहां पे अफगानिस्तान ने बैटिंग फर्स्ट किया, 134 पे ही ऑल आउट हो गए। श्रीलंका को 130 पे रोक दिया था, लास्ट ओवर वाला मैच याद होगा आपको। एन खरोटे 13 रन प्लस 8 ओवर बॉलिंग करके एक विकेट, बिलाल साइदी 6 रन, अल्लाह नूर 25 किए थे। देखिए अल्लाह नूर ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बैटर है, लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा किए थे, बट उसके पहले पूरे टूर्नामेंट में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं कर पाए थे, बट लास्ट मैच में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किए थे। सुलेमान साफ़ी एक रन किए थे, अहमद जाई जीरो, मोहम्मद इशाक नाइन, अब्दुल हादी का जब बैटिंग आया थर्टी सेवन किए हैं, काफ़ी अच्छा खेले थे उस मैच में। नूर अहमद अगेन बैटिंग से चिप इन किए थे, थर्टी रन प्लस एक विकेट, दस ओवर दो maiden. Bilal Sami दो विकेट दस over, Naveed Zadran right arm medium आठ ओवर बॉलिंग किए थे, सिर्फ उन्नीस रन देके एक विकेट एक मेडन के साथ। I Naveed leg break bowler दस ओवर में थर्टी थ्री रन और एक विकेट वन मेडन। दोस्तों जब सेमीफाइनल में इनका सामना हुआ इंग्लैंड जैसे स्ट्रॉन्ग टीम के साथ, इनका नहीं चला, बट हाँ काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग फाइट दिए थे, सिर्फ 16 रन से मैच को हारे थे, ये बात आपको ध्यान रखना है। मोहम्मद इशाक इनके ओरिजिनल पोजीशन में आ गए थे ओपनिंग स्लॉट में, इन खरोटे के साथ ओपनिंग किए थे, बिलाल सैदी को नीचे भेजा गया था, ठीक है। अल्लाह नूर नंबर तीन पे आके काफ़ी अच्छे इंपॉर्टेंट नॉक खेले थे चेजिंग करते हुए। सुलेमान साफ़ी टीम के कैप्टन फ्लॉप हुए थे, बट हर मैच में वैसा हो ज़रूरी नहीं है। सुलेमान साफ़ी काफ़ी अच्छा खेले हैं, इस साल टूर्नामेंट में एक हंड्रेड भी कर चुके हैं, ठीक है। वाइल अल्लाह नूर इनके one of the important batters है, लास्ट मैच को छोड़ के पूरे टूर्नामेंट में नहीं चले हैं। बिलाल अहमदी नंबर छः पे आकर थर्टी थ्री किए थे, नूर अहमद ट्वेंटी फाइव किए थे, दस ओवर बॉलिंग डाले थे, एक विकेट। मैं यहाँ पे लिखना भूल गया हूँ, ठीक है। बिलाल सामी यहाँ पे दस ओवर डाले थे wicketless. Naveed Zadran while bowling first दो विकेट निकाले थे, राइट मीडियम डेथ ओवर में आए थे। I Naveed leg break bowler है, एक विकेट निकाले थे। अच्छा दोस्तों इस मैच में इनका playing eleven with batting order मेरे हिसाब से कुछ ऐसा हो सकता है कि Mohammad Ishaq right hand batter के साथ इन Kharote left hand batter opening करे, right hand left hand combination. इन खरोटे अपने कोटे का लगभग फुल ओवर्स डालेंगे, ध्यान दीजिएगा। Allah Noor right hand batter, Suleman Safi left hand batter, again right hand left hand combination ये मेंटेन कर रहे हैं। Bilal Saidi right hand batter. उसके बाद आ जाएंगे अहमद जाई जो कि राइट हैंड बैटर हैं। फिर अब्दुल हादी को खेलना चाहिए जो कि लास्ट दोनों मैचेस से थर्टी प्लस के हैं, left hand batter. Noor Ahmad chinaman bowler plus थोड़ा बहुत बैटिंग से भी चिप इन करते हैं अंडर नाइनटीन लेवल पे, ध्यान दीजिएगा। बिलाल सामी वाइल बॉलिंग फर्स्ट आपके लिए ट्रम्प पिक बन सकते हैं, राइट आर्म मीडियम। ये और नाविद जादरान दोनों डेथ ओवर्स में आते हैं, ध्यान दीजिएगा। आई नाविद मिडिल ओवर्स में डालेंगे, लेग ब्रेक बॉलर है। यहाँ पे पावर प्ले में बिलाल सामी, नाविद जादरान, नूर अहमद डालते हैं। डेथ ओवर्स में बिलाल सामी, नाविद जादरान, नूर अहमद के साथ आई नवीद भी कभी कभी ज्वाइन करते हैं, ठीक है। तो वीडियो में दिया गया अब तक का स्टैट्स एनालिसिस एंड नॉलेज आपको अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और हमारे साथ हमारे Telegram और इंस्टाग्राम पे ज़रूर से जुड़ जाइएगा, क्योंकि इस मैच का फाइनल अपडेट टॉस के बाद अगर कुछ चेंजेस हुआ तो वहीं पे आएगा दोस्त, ठीक है।
दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको चारों प्लेयर्स खेलते हुए दिख सकते हैं। एम इशाक जो कि लास्ट मैच में ओपनिंग किए थे, काफ़ी अच्छे पिक बन सकते हैं स्मॉल लीग के हिसाब से, क्योंकि काफ़ी अच्छा टच में भी है पूरा टूर्नामेंट में। 25 टू 30 रन एटलीस्ट आप इनसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बाकी टी स्नेल काफ़ी नीचे बैटिंग कर रहे हैं and L Shaw middle order में बैटिंग कर रहे हैं नंबर चार से पाँच तक। ए हादी नंबर चार से पाँच तक अफगानिस्तान की तरफ से खेलेंगे, तो चारों ही बैटर्स आपको दिख जाएंगे, पर टॉप ऑर्डर में सिर्फ एम इशाक ही खेल रहे हैं, इसलिए स्मॉल लीग का टीम के लिए हम ज़रूर से एम इशाक को फर्स्ट प्रेफरेंस रखेंगे। उसके बाद आप एल शॉ को ट्राई कर सकते हैं जो कि काफ़ी अच्छे खेले थे लास्ट मैच में। अगर विकेट कीपिंग का भी पॉइंट्स चाहिए तो टी स्नेल के साथ जा सकते हैं, क्योंकि चांसेस ज़्यादा है कि ऑस्ट्रेलिया ज़्यादा विकेट्स गिराएगा अफगानिस्तान का, तो कैचेस एंड स्टंपिंग का पॉइंट्स टी स्नेल से आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों बैटिंग सेक्शन में टी विली हमारे लिए मस्ट पिक बन जाएंगे, क्योंकि काफ़ी कंसिस्टेंटली रन्स किए हैं, ऑस्ट्रेलिया की तरफ से ओपनिंग भी करेंगे। उसके बाद एस साफ़ी एंड अल्लाह नूर में से किन्हीं एक को ही आप ले सकते हैं, क्योंकि देखिए सी केलावे को हम ज़रूर से लेंगे क्योंकि और एक ओपनिंग पार्टनर हो सकते हैं टी विली के साथ, ठीक है। तो ये दोनों प्लेयर को तो हमको नहीं छोड़ना है। बाकी एस साफ़ी एंड अल्लाह नूर में से किसी एक को ही आप लीजिएगा। लास्ट मैच को देखते हुए सिलेक्शन परसेंटेज अल्लाह नूर का ज़्यादा है, बट फिर भी मैं एस साफ़ी को ही प्रेफर करूँगा। अब देखिए मुझे नहीं पता सामने जाके मेरे इस पर्टिकुलर टीम कॉम्बिनेशन में क्रेडिट इशू आएगा कि नहीं। अगर मुझे क्रेडिट इशू आएगा तो नाइन क्रेडिट्स के साथ मैं अल्लाह नूर के साथ जा सकता हूँ, ये भी कोई बुरे बैटर नहीं है, बट अगर कंसिस्टेंसी देखेंगे तो एस साफ़ी का ज़्यादा अच्छा है। अगर आप किसी ऐसे एप्लीकेशन पर खेल रहे हैं जहाँ पे क्रेडिट इशू आपका नहीं हो रहा तो एस साफ़ी के साथ ही जाना पसंद कर सकते हैं आप। दोस्तों यहाँ पे अगर आप और एक बैटर चाहते हैं ऑस्ट्रेलिया का तो नंबर तीन पे आने वाले सी मिलर को ट्राई कर सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अंडररेटेड है। अगर इनका पॉइंट्स देखेंगे ना लास्ट दोनों मैचेस में काफ़ी अच्छा किए हैं। दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में एन खान, मतलब जो एन खड़ोते थे ना जब मैं प्लेइंग इलेवन बैटिंग ऑर्डर दिखा रहा था, वही वाले player opening plus left arm orthodox अपने कोटे का लगभग फुल डालेंगे, इसलिए इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं। सी कॉलोनी टीम के कैप्टन हैं, काफ़ी अच्छे सीवीसी ऑप्शन बना सकते हैं, स्पेशली अगर ऑस्ट्रेलिया बैटिंग फर्स्ट करते हैं तो, ठीक है। एटी नाइन परसेंट सिलेक्शन है, लेना बनता है। ए काहिल अगर खेलते हैं पार्ट टाइम बॉलिंग भी डालेंगे लगभग पाँच से छः ओवर, प्लस बैटिंग से भी नंबर छः सात में आके काफ़ी अच्छा हिटिंग कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा ग्रैंड लीग में। एन राधाकृष्णन लास्ट मैच में इनको ज़्यादा यूज़ नहीं किया गया, इस मैच में मुझे पता नहीं कैसे इनको यूज़ कर सकते हैं, बट फिलहाल के लिए एन राधाकृष्णन को मैं नहीं लूँगा अगर ऑस्ट्रेलिया बॉलिंग फर्स्ट करते हैं तो। अगर ऑस्ट्रेलिया बैटिंग फर्स्ट करते हैं तब मेरे मस्ट पिक होंगे, ठीक है, क्योंकि इनका बैटिंग आ ही जाएगा। ये काफ़ी अच्छे हिटिंग भी करते हैं मिडिल ऑर्डर में आके, प्लस बॉलिंग से अगर तीन चार ओवर भी कर गए कम से कम तो एक विकेट आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे अहमद ज़ई आपको दिखेंगे, मिडिल ऑर्डर में काफ़ी अच्छे कंट्रीब्यूशन दिए हैं विद the bat, bowling नहीं डाले हैं। I Higgins part time bowling plus number तीन पे खेल सकते हैं, शुरुआत के एक दो मैचेस खेले थे उसके बाद नहीं खेले हैं, अगर खेलते हैं इस मैच में काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकते हैं, ठीक है। बाकी नीचे से और कोई खास प्लेयर है नहीं। बॉलिंग सेक्शन में जाएंगे, नूर अहमद आपके फर्स्ट चॉइस होने चाहिए, थोड़ा बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं, प्लस चाइनामैन बॉलिंग करते हैं, सामने वाले ऑस्ट्रेलिया जैसे टीम को जो कि स्पिन उतना अच्छा नहीं खेलते हैं उनको फंसा सकते हैं, स्पेशली बॉलिंग सेकेंड करते हुए और भी ज़्यादा घातक हो सकते हैं, ठीक है।
अब ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका, इंग्लैंड जैसे टीम्स को अगर आपको फंसाना है तो आपको स्पिन अटैक के ऊपर ज़्यादा फोकस करना होगा और अफगानिस्तान का यूएसपी भी वही है कि स्पिन पे ज़्यादा फोकस करते हैं, इसीलिए इनके स्पिनर्स को आप छोड़ने का गलती मत कीजिएगा। अगर ये थोड़ा बहुत भी गेम बनाते हैं तो इनके स्पिनर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। इसलिए नूर अहमद के साथ आई नवीद को मैंने पिक कर लिया है, जो कि लेग ब्रेक बॉलर है, अपने कोटे का फुल ओवर्स डालेंगे। सेल्समैन जो कि बेहतरीन बॉलिंग किए हैं इस साल under-19 world cup में, लास्ट मैच में भी दो विकेट निकाले हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट पिक बन जाएंगे, ठीक है। देखिए अगर अफगानिस्तान बॉलिंग फर्स्ट करते हैं तो इन ज़ादरान को आप ट्राई कर सकते हैं, जो कि डेथ ओवर्स में डालेंगे, ज़रूर से काफ़ी अच्छे इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं। लास्ट मैच में भी दो विकेट निकाले थे, ठीक है। अब लास्ट पिक मेरा बच जाता है, मेरा चार बॉलर्स ऑलरेडी हो चुका है। अब मैं काम कर सकता हूँ, यहाँ पे एन राधाकृष्णन को लेके सेफ खेल सकता हूँ, या फिर नंबर तीन पे बैटिंग करने वाले सी मिलर को ट्राई कर सकता हूँ, या फिर अल्लाह नूर के साथ जा सकता हूँ। क्रेडिट इशू यहाँ पे उतना ज़्यादा नहीं है फिलहाल के लिए जितना मुझे दिख रहा है। मैं फिलहाल के लिए सी मिलर के साथ जाऊँगा। ऑस्ट्रेलिया थोड़ा सा ज़्यादा फेवरेट मुझे लग रहा है, इसलिए सी मिलर जो कि नंबर तीन पर काफ़ी अच्छा खेले हैं लास्ट दो तीन मैचेस से, काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक का हिस्सा होने वाले हैं, ठीक है। फिलहाल के लिए मेरा स्मॉल लीग का टीम कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा बना है। अगेन ये मेरा एक परमानेंट टीम नहीं है, आप जैसे कि देख ही सकते हैं अफगानिस्तान अंडर 19 के छः प्लेयर्स हो गए हैं, ऑस्ट्रेलिया के सिर्फ पाँच ही प्लेयर्स हैं, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के ज़्यादा बॉलर्स मैं नहीं लिया हूँ। फिलहाल के लिए इन ज़दरान को मैंने लिया है, यहाँ पे मैं टी विटनी के साथ जा सकता हूँ, ज़रूर से आपको ये बात का ध्यान रखना है, ठीक है। और हाँ, फाइनल अपडेट Telegram पे ही आएगा। Telegram एंड इंस्टाग्राम पे दोनों जगह आपको जुड़ के रहना है, दोनों में से किसी भी जगह पे फाइनल अपडेट आ सकता है, ठीक है। लिंक आपको इस Video के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में देखने को मिल जाएगा। बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन, अगर मैं आपसे पूछूं आपका कैप्टन वाइस कैप्टन कौन होने वाले हैं, आपको क्या लगता है कि बेस्ट पॉइंट्स और सबसे ज़्यादा पॉइंट्स कौन से कौन से दो प्लेयर्स दे सकते हैं, कॉमेंट करके ज़रूर से बताइएगा नीचे कॉमेंट सेक्शन में, ठीक है। बाकी इस पर्टिकुलर टीम कॉम्बिनेशन में मुझे जो best captain vice captain pick लग रहे हैं इस मैच में, टी विली कैप्टन के साथ आप अगर बैटिंग फर्स्ट होता है सी कॉलोनी को वाइस कैप्टन दे सकते हैं, या फिर नूर अहमद काफ़ी अच्छे सीवीसी ऑप्शन पिक बन सकते हैं, ठीक है। फिलहाल के लिए मैं ये तीन ऑप्शन के साथ ही जाना चाहूँगा। आप एन खान के साथ जा सकते हो, ओपनिंग प्लस दस over bowling, left arm orthodox, ठीक है। और सामने वाले जो टीम है कौन, ऑस्ट्रेलिया अंडर नाइनटीन, उनके साथ बहुत सारे राइट हैंड बैटर्स हैं, तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर उनको दिक्कत दे सकते हैं। एक लॉजिक ये भी यूज़ कीजिएगा ग्रैंड लीग में कि अगर आपको लगता है कि ऑस्ट्रेलिया के बॉलर्स अफगानिस्तान के ज़्यादा से ज़्यादा विकेट्स निकालेंगे तो ऑस्ट्रेलिया के बॉलर्स लेके उनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं एक ऑस्ट्रेलिया के बैटर्स के साथ, ठीक है। ऐसा भी आप ट्राई करिए कीजिएगा ग्रैंड लीग में, मिनी जीएल में। दोस्तों इस Video में बस इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट Video में एक नए मैच एनालिसिस Video के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा और हाँ, आपको एक काम करना है, चैनल को SUBSCRIBE कर लेना है, हमारे साथ Telegram एंड इंस्टाग्राम पे जुड़ जाना है। चलिए मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट Video में।